हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। मैं हूं अमित चौधरी, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit sir GK में। तो GK की जंग अमित सर के संग जो मेरा BATCH है, जो मेरा Course है, जो कि मैंने बोला हुआ FREE VIDEO, free classes चल रही हैं और FREE PDF आपको विद क्वेश्चन के साथ दे रहा हूं मैं आपको ऑन TELEGRAM पर, ठीक है। सबसे बेस्ट यही है कि आपको पहले मैं समझाता हूं क्लास में और फिर क्वेश्चनों में उसी तरीके से समझाता हूं जिस प्रकार से मैं आपको कक्षा में या क्लास में करवाता हूं, ठीक है। कोई भी चैप्टर हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, इसी प्रकार से मैं चल रहा हूं अपने इस BATCH में, अपने इस Course में, ठीक है। तो आशा करता हूं सभी चीज़ें आपको, अ, समझ में आ रही होंगी और बहुत अच्छे तरीके से, बहुत जोर से मैं, अ, पूरा जोर लगा रहा हूं अपने इस BATCH में, ठीक है, ताकि बच्चे को कभी इन फ्यूचर में कोई टेंशन न हो, GK के क्वेश्चन, क्वेश्चन में फंसे नहीं या अटके नहीं, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं उत्पन्न हो उसके अंदर, ठीक है। तो सीधा चलते हैं आज हम अपने PPT पर, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाती है, ठीक है। आज हम सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर ये जल के बारे में पढ़ेंगे। जल में, जल के बारे में, समुद्रों के बारे में, महासागर की धाराएँ जो, जल चक्र क्या होता है, नीचे मैंने कंटेंट में दिया हुआ आपको दिख भी रहा होगा ये सारी चीजें, ठीक है। हम जानेंगे, एक थोड़ा सा मैं बता दूं कि जल का वितरण कैसे होता है, जल चक्र क्या चीज है, महासागर धाराएँ के बारे मतलब आज हम जानेंगे ज्वार भाटा के बारे में भी जानेंगे, ज्वार क्या, भाटा क्या होता है, ठीक है, कब ज्वार और भाटा आते हैं और कौन-कौन सी धाराएँ उत्पन्न होती हैं, ठीक है, या आप ठंडी धारा और ज-, गर्म जल धाराओं के बारे में आज हम इस चैप्टर के अंतर्गत जानेंगे, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है हर पेपर के लिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं। हम्म, जल हमारे लिए महत्वपूर्ण है, जल के बिना हम जीवन के बारे में सोच भी नहीं सकते। जब प्यास लगती है तो उसके, उसे केवल पानी ही बुझा सकता है और कुछ चीज़ तो है नहीं जिसे पीकर आप बुझा लोगे, ठीक है। जल चक्र क्या है? The Water cycle. पृथ्वी पर मौजूद जल विभिन्न रूप में बदलते हुए समुद्र, वायुमंडल, जमीन पर हमेशा गतिमान रहता है, ठीक है। ये सबसे हम्म, ठीक है, गतिमान रहता है। इस प्रक्रिया को जल चक्र कहा जाता है। जैसे कि ये सर्कुलेशन हो रहा है, ठीक है, इसी प्रकार से सर्कुलेशन हो रहा है, ठीक है। ये पहले बादल हुए और फिर बारिश हुई, ये इकट्ठा हुआ और यहाँ से वाष्प हुआ, वाष्पीकरण बन के फिर बादलों में उतरा, फिर वर्षा, इसी प्रकार से रोटेशन होता रहता है। इसी को जल चक्र कहा जाता है। जल का वितरण क्या है? Distribution of water. हमारी पृथ्वी की सतह का दो तिहाई भाग पानी से भरा हुआ है। दो तिहाई इंपोर्टेंट है, दो तिहाई भाग, ठीक है। पृथ्वी पर दो तरह का जल पाया जाता है, एक तो खारा होता है और एक मीठा होता है। इन्हें लवणीय जल और अलवणीय जल भी कहा जाता है। मतलब जो लवणीय वो खारा है और जो अलवणीय वो मीठा है, <clears throat> ठीक है। समुद्र का पानी खारा या लवणीय होता है, जबकि नदियों का पानी मीठा और अलवणीय होता है। पृथ्वी पर मौजूद जल के 97.3% भाग सागर और समुद्र में लवणीय जल के रूप में विद्यमान है। शेष 3% जो बचा वो मीठा पानी है, अलवणीय जल के रूप में <clears throat> स्थित है या रहता है। मीठे पानी का अधिकतर हिस्सा बर्फ के रूप में ग्लेशियर में और आइसबर्ग में है, ठीक है, जो जमा हुआ है, जिनका इस्तेमाल हम नहीं कर पाते हैं। यानी पृथ्वी पर उपलब्ध जल का बहुत ही छोटा हिस्सा नदियां, झीलों और भौम जल के रूप में है, और जो हमारे इस्तेमाल में के लायक है और जिसे हम पीते हैं और उड़ावे जाए। महासागरीय परिसंचरण क्या है? समुद्र का जल हमेशा गतिशील रहता है, गतिशील गति करता रहता है। यह गति कई प्रकार की होती है, एक तो लहरें होती हैं, धाराएं होती हैं, ज्वार भाटाएं होती हैं, ठीक है। तीन प्रकार की होती हैं कि पूछ लेगा वो गतिशील क्यों किस किस प्रकार से करता है ये जो हमारा समुद्र है, ठीक है, जल के रूप में, तो लहरों के रूप में, धाराओं के रूप में और ज्वार भाटा के रूप में आता है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम लहरें, वेव्स क्या चीज है। समुद्र की सतह पर बार बार उठते गिरते हुए जल को लहर कहते हैं, ठीक है। जब पवन समुद्र की सतह को छूते हुए बहती है तो लहरें बनती हैं। यदि पवन तेजी होती है तो लहरें बड़ी हो जाती हैं, ठीक है। ये पवन है, वाइंड जो होती है, ठीक है, जो विंड वाइंड जो जो कुछ है। तूफान के समय विशाल लहरें उठती हैं, इससे भयानक तबाही हो सकती है, ठीक है, तूफान के समय में, जैसे आपको नीचे लिख भी रहा है, ठीक है। और इसको मैं थोड़ा पढ़ के भी बता दूं आपको कि क्या चीज़ है ये। समुद्र तट पर गेंद से खेलते समय एक एग्जाम्पल है आपके सामने। जब गेंद जल में गिर जाती है तो क्या होता है? यह दृश्य बहुत ही मनोरंजक होता है कि कैसे तरंगों के साथ गेंद तट पर वापस लौट आती है। जब महासागरीय सतह पर जल लगातार उठता और गिरता रहता है, इन्हें तरंगे कहा जाता है। जैसे आपको दिख रहा होगा ये तरंगे हैं, ठीक है, तट के सामने उछले बहुत ऊपर, मतलब जो भी समुद्र के किनारे हो स्थित होगा या कोई गया भी होगा समुद्र के स्थित या समुद्र को या कोई बीच वगैरह पर गया होगा तो उसको खूब अच्छे तरीके से पता होगा, ठीक है, लहरों के बारे में, ठीक है। ये सामने आपके सामने देख लीजिए, लहरें उठ रही हैं खूब जोर शोर से, ठीक है, रुक ना रही हैं बिल्कुल भी काहे पे। <laughs> हम्म, तो इसको मैं रफ कर देता हूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम। कई बार जो, जो ये है, कई बार भूकंप, ज्वालामुखी या जमीन खिसकने के कारण समुद्र का जल भारी मात्रा में विस्थापित हो जाता है, इससे विशाल लहरें उठती हैं और सुनामी कहते हैं इसको ही, ठीक है। ये सुनामी वर्ड जापानी वर्ड है, ठीक है। सुनामी की ऊंचाई पंद्रह मीटर तक, पंद्रह मीटर तक हो सकती है। आज तक का सबसे बड़ी सुनामी है, डेढ़ सौ मीटर ऊंचा था और सुनामी की गति सात सौ किलोमीटर प्रति घंटा थी, ठीक है। ये सुनामी कब आई आप इन सर्च गूगल में कर लेना भाई मेरे, ठीक है। ज्वार भाटा क्या पढ़ते हैं, इनके ज्वार भाट, ज्वार क्या है, भाटा क्या है। समुद्र का जल दिन में दो बार उठता है और गिरता है, क्यों? इस गति को ज्वार भाटा कहते हैं। सभी चीज मैं समझाऊंगा। जब समुद्र का पानी अपने सर्वाधिक स्तर पर होता है तो इसे ज्वार कहते हैं। मतलब जब समुद्र में अधिक मात्रा में जब अपने उछाल पर होता है तो उसको ज्वार कहते हैं। जब समुद्र का पानी अपने निम्न स्तर पर होता है, मतलब शांत रहता है, उसको भाटा कहते हैं। सूर्य और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल के खिंचाव के कारण ज्वार भाटा का निर्माण होता है। और ज्वार भाटा दो प्रकार के होते हैं, एक तो वृद्ध ज्वार भाटा, एक लघु ज्वार भाटा। एक बड़ा ज्वार भाटा होता है, एक छोटा। वृद्ध ज्वार भाटा क्या होता है? पूर्णिमा और अमावस्या के दिन पृथ्वी, सूर्य, चंद्रमा एक सीधी रेखा में रहते हैं। इन दोनों, इन दो दिनों को ज्वार में अपने अधिकतम स्तर पर पहुंचता है जो ज्वार जो, जो खाली ज्वार, ज्वार की बात हो रही है यहाँ पर, इसे ही वृत्त ज्वार भाटा कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि इसमें दे रखा है लघु ज्वार भाटा, जैसे ये है सूर्य आपका और ये पृथ्वी हमारी, इधर चंद्रमा है, तो इसे इधर इस दिन मतलब कि चाहे अमावस्या हो चाहे आपकी पूर्णिमा हो, तो इस दिन क्या होगा, लघु ज्वार भाटा हो गया तो ठीक है, या फिर होगा वृत्त ज्वार भाटा। ठीक है, ये तीनों ही सीध में रहते हैं, एक में चंद्रमा पृथ्वी आप जैसे दिख रहे हैं, और जो पृथ्वी के जो आसपास है जो नीला नीला दिख रहा है ना, ये जो यहाँ पर ये समुद्र है, ठीक है, पानी है समुद्र का पानी। ठीक है, इनमें आपस में जब गुरुत्वाकर्षण का बल का खिंचाव होता है तो पृथ्वी का जो यहाँ से उछाल ले लेता है समुद्र, थोड़ा सा खिंच जाता है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से उसी को हम ज्वार भाटा कहते हैं। ठीक है, किसके कारण? गुरुत्वाकर्षण बल के कारण इन दोनों, इन दोनों के आमने सामने होते हैं सब, ठीक है, आपस में। जब चंद्रमा पृथ्वी के आमने सामने होता है तो जैसे ही समुद्र का भाग ऊपर की तरफ खिंच जाता है उसी को ज्वार भाटा कहते हैं। और जब पृथ्वी कुछ समय के बाद अपना बैलेंस बनाती है ना, बैलेंस बैलेंस बनाती है, तो इसी के तुरंत बाद पीछे पीछे की तरफ बैलेंस बनाने के लिए एक ज्वार भाटा और उत्पन्न होता है। ठीक है, उसी को ही ज्वार भाटा कहा जाता है। आशा करता हूँ ये सारी चीजें समझ में होंगी किसके कारण हमारा ज्वार भाटा आते हैं सारी चीजें। लघु ज्वार भाटा क्या है? जब चंद्रमा अपने पहले और तीसरे चतुर्थ क्वार्टर में होता है तो सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी से एक दूसरे लंबवत रेखा में होते हैं, जैसे मैंने बताया। ऐसे में ज्वार अधिकतम स्तर तक नहीं पहुंच पाता, इसे लघु ज्वार भाटा कहा जाता है, ये ऊपर वाला। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं महासागरीय धाराएं क्या होती हैं। महासागर की सतह पर नियमित रूप से निश्चित दिशा में बहने वाली जलधारा को महासागरीय जलधारा कहा जाता है। सिंपल है, महासागरीय धाराओं से किसी स्थान के तापमान पर असर पड़ता है। महासागरीय धाराएं दो तरह की होती हैं, एक तो गर्म होते हैं, एक ठंडे होते हैं, जैसे मैंने पहले चैप्टर में बताया है। ठीक है, सारी धाराएं हैं आपके सामने, ये इन PDF में आप देख लेना, इंपॉर्टेंट मैं करा देता हूँ। जैसे कि गर्म जलधारा है कोई, ठीक है, हॉट करंट्स है, तो ये धाराएं विषुवत रेखा से निकलती हैं। जैसे कि आपके सामने ये आपके क्या है, ये आपकी क्या है, ये विषुवत रेखा है, ठीक है, ये बीच में इसकी बात करी है इसने, तो ये विषुवत रेखा से निकलती है, ये यहाँ से निकलती है, जो भी गर्म जलधारा होगी वो यहाँ से निकलेगी, ठीक है, विषुवत रेखा से, ठीक है।
ठीक है, और मतलब विषुवत रेखा से निकलती है और ध्रुवों की ओर बहती है, मतलब कि ध्रुव तो इधर ही तो होंगे, ठीक है, इधर ही तो होंगे ध्रुव, नॉर्थ और साउथ पोल जो होते हैं, ठीक है। इससे तटीय इलाकों का तापमान बढ़ जाता है। उदाहरण के तौर पर जैसे गल्फ स्ट्रीम, गल्फ स्ट्रीम एक गर्म जलधारा है, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम जलधारा आपको मैं बता देता हूँ, इसमें थोड़ा सा जूम कर लूँ, नहीं तो वैसी दिख रही है। गल्फ स्ट्रीम ये रही, ये आपकी गल्फ स्ट्रीम है जो कि यहाँ से, कहाँ से, नॉर्थ अमेरिका है आपका, ये नॉर्थ अमेरिका यहाँ पर है, सॉरी साउथ अमेरिका यहाँ पर है। एक मिनट इसको रफ कर देता हूँ मेरे को, एक मिनट तुम, ठीक है, थोड़ा सा जूम करके मैं बता देता हूँ आपको। आ, एक मिनट रुको। हम्म, जैसे कि ये तो हो गया आपकी विषुवत रेखा, ठीक है, ये विषुवत रेखा हो गया आपकी। और यहाँ पर जो ये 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 क्या है, ये है आपका साउथ अमेरिका, और ऊपर है आपका नॉर्थ अमेरिका, ये आपका ग्रीनलैंड है, ये आपका अफ्रीका है, ठीक है, ये आपका रसिया है, मतलब एशिया है अपना, ठीक है, और ऊपर रसिया है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ये आपका यूरोप है, ठीक है मेरे भाई। अब यहाँ से पूछ रहा है गल्फ स्ट्रीम का जो गर्म जलधारा है ये यहाँ से शुरू होती है, यहाँ से, ठीक है। ये क्या है, ये आपका साउथ है, ये आपका नॉर्थ है, तो इसके बीचों बीच में गल्फ स्ट्रीम शुरू होती है। और यहाँ पर जो विषुवत रेखा है, यहाँ से ये विषुवत रेखा, यहाँ से ये कौन सा सी है, ये एस प्रकार का कौन सा सी है, अटलांटिक, अटलांटिक महासागर के में से उत्पन्न होती है विषुवत रेखा से नजदीक से, और जैसी ऊपर ऊपर की तरफ मतलब ध्रुवों की तरफ बहती है उसी को ही गर्म जलधारा कहा जाता है। और गल्फ स्ट्रीम आपकी ये रही, ठीक है। गल्फ स्ट्रीम आपको प्रैक्टिकली मैंने बता दी है किन किन देशों के बीच में, कौन कौन से महाद्वीपों के बीच में आती है, कौन कौन से समुद्र में आती है, कौन सी गल्फ स्ट्रीम, ठीक है। आशा करता हूँ समझ में आ गई होगी आपके। एक मिनट रुकें, इसको मैं रफ कर देता हूँ, ठीक है। हम्म। नेक्स्ट चलते हैं, गल्फ स्ट्रीम तो हो गया आपका। अब ठंडी जलधारा, ये धाराएँ ध्रुवों या ऊँचे अक्षांशों से निकलती है और उष्णकटिबंधीय की ओर बहती हैं, ठीक है। इन धाराओं से तटीय, अब यहाँ पर उल्टा है, ये धाराएँ जो होती हैं, जो ठंडी जलधाराएँ होती हैं, क्योंकि भाई ठंडा इलाका है, ध्रुवों में ठंड पड़ती है, ठीक है। अपने इधर क्या है, अपने इधर तो गर्म है, तो गर्म जलधारा तो बहेगी ध्रुवों की तरफ, फिर वहाँ से ध्रुवों से कैसी जलधाराएं आएंगी, ठंडी जलधारा आएंगी, ठीक है, जैसे लैब्रो करंट है। ये आगे मैं बताऊंगा प्रॉपर तरीके से, तीन से चार चार आपकी जलधाराएं मैं लिखवा दूंगा जो मोस्ट इंपोर्टेंट होती हैं। ये धाराएं ध्रुवों से ऊंचे अक्षांशों की निकलती हैं और उष्णकटिबंधीय, अब जिस बच्चे को मैंने मेरी सारी क्लासेस पहले ली हैं उसे उष्णकटिबंधीय पता होगी या उष्ण कटि शीतोष्ण कटिबंधीय पता होगी कौन कौन से क्षेत्र होते हैं। ये सारी चीज़ें मैं प्रॉपर एक अक्षांश रेखाएं जो होती हैं उनके बीचों बीच करवा के रखा है मैंने, ठीक है, लाइन वाइज करवाया है प्रॉपर तरीके से कि जीरो से लेकर साढ़े तेईस डिग्री के बीच में कौन सा कटबंध है, ठीक है, तटबंध है जो भी है, या उसके साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ के बीच में कौन सा है, या साढ़े छियासठ से नब्बे डिग्री के बीच में कौन सा तटबंध है जो भी है, उष्ण कटिबंध जो होते हैं, मतलब कटिबंध है कौन सा है, ठीक है, सारी चीज़ मैं करवाई है। जहाँ पर गर्म और ठंडी जलधाराएं मिलती हैं वहाँ मछली पकड़ने के लिए आदर्श स्थिति होती है। जापान के आसपास और उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर ऐसा ही होता है, लेकिन ऐसे स्थानों पर कोहरा छाने के कारण समुद्री परिवहन में मुश्किल होती है। परिवहन का मतलब है यातायात जो होता है, ठीक है। आशा करते हैं सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब क्वेश्चन करते हैं, आशा करते हैं सारी चीज़ क्लास सिंपल क्लास है, सिंपल सब कुछ मैंने समझाया आपको। अब आपको आशा करता हूँ ज्वार भाटा समझ में आओ कि गर्म जलधारा और ठंडी जलधारा समझ में आ गई होंगी, ज्वार कैसे बनता है, भाटा कैसे होता है, ये सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी होंगी आपके माइंड में, ठीक है। शीत जलधारा कौन सी है? शीत जलधारा जैसे कि मैंने आपको बताया, शीत जलधारा वो जो ध्रुवों से अपने उष्ण कटिबंधीय की तरफ बहती हैं, सीधा बात है विषुवत तरफ बहती हैं, रेखा की तरफ। तो लैब्राडोर महासागर जलधारा, गल्फ स्ट्रीम, हम्बोल्ट जलधारा या वेनेजुएला। अब हमने शीत जलधारा एक ही पढ़ी थी, वो कौन सी थी एक बार देखवा देता हूँ मैं। जैसे कि गर्म जलधारा थी वो थी गल्फ स्ट्रीम, ठीक है। ठंडी जलधारा थी लैब्राडोर करंट, ठीक है। तो शीत बूझे ठंडी बूझे तो लैब्राडोर महासागर जलधारा, A is the right answer. अब अगला है कि जिस स्थान पर गर्म व शीत जलधाराएं मिलती हैं वह स्थान किसके लिए सर्वोत्तम माना जाता है? मत्स्य के लिए, सिंपल है। सामान्यतः कहाँ पर गर्म जलधाराएं उत्पन्न होती है? ध्रुवों के निकट होगी या भूमध्य रेखा के निकट होगी या विषुवत रेखा के निकट होगी, इनमें से कोई नहीं। तो C is the right answer. मैंने आपको जैसे बताया कि गर्म जलधाराएं आपकी विषुवत रेखा से ध्रुवों की तरफ बहती हैं, सिंपल आंसर है। वह प्रक्रम जिसमें जल लगातार अपने स्वरूप में बदलता रहता है और महासागर, वायुमंडल एवं स्थल के बीच चक्कर लगाता रहा है, वह क्या है? एक जल चक्र है, एक ज्वार भाटा है या महासागर धाराएं, इनमें से कोई नहीं। तो वो एक जल चक्र के रूप में विद्यमान है। लवणीय जल में किसकी मात्रा अधिक होती है? जो लवणीय जल है, हम्म नेक्स्ट क्वेश्चन पांचवा, लवणीय जल में किसकी मात्रा अधिक होती है? लवणीय मतलब कि एक तो होता है अलवणीय जो मीठा जल है, एक लवणीय जो खारा है, तो उसमें sodium chloride A is the right answer हो जाता है और बाकी गलत हो जाती हैं आपके, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड होती है लवणीय जल में जो खारा पानी होता है। गर्म महासागरीय धाराएं कब उत्पन्न होती है? अब गर्म महासागर ध्रुवों के निकट होने पर, भूमध्य रेखा के निकट होने पर, क्या कहा है दोनों पर, मतलब कि इनमें से कौन सा आंसर ठीक होगा? तो क्या और ख मेरा मेरे ख्याल से ठीक है, क्योंकि भूमध्य रेखा के निकट भी है कुछ और भू ध्रुवों के निकट भी है, ठीक है। तो गर्म जलधाराएं यहाँ से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है आपके सामने, दिन में दो बार नियम रूप से महासागरीय जल का उठना व गिरना क्या कहलाता है? वो ज्वार भाटा कहलाता है, ठीक है। दिन में हमारे एक दिन के एक दिन के अंतर्गत दो बार ज्वार भाटा आता है, ठीक है, दो बार ज्वार भाटा आता है, उसी समय मछली पालन होता है हमारे इधर, ठीक है। या उसी समय बड़े से बड़े जहाज स्थल पर आते हैं और स्थल से सीधे समुद्र में उतरते हैं। ये कई इस, इन ज्वार भाटाओं का वेट किया जाता है, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट होते हैं, इन चीज़ों को आगे मैं समझाऊंगा आपको। पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग पर जल ढका हुआ है, जैसे कि मैंने बताया था आपको, तो C is the right answer हो जाता है, ना ये ना ये, इसका C is the right answer, ठीक है। इक्वाडोर विपरीत धाराएं विषुवत के किस तरफ चलती हैं? अब इक्वाडोर विपरीत जल धाराएं, ठीक है, इक्वाडोर थोड़ा अलग मैंने बताया नहीं है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं कि इक्वाडोर विपरीत जलधारा कौन सी है। विषुवत के विपरीत होगी, भूमध्य रेखा के, के ऊपर होगी, या भूमध्य रेखा के अनुकूल होगी, या भूमध्य रेखा के साथ साथ होगी। इसका विषुवत रेखा के विपरीत होगी इक्वाडोर विपरीत जलधारा जो होगी, ठीक है मेरे भाई। आशा करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब ज्वालामुखी के आने पर सबसे ज़्यादा नुकसान किस जगह पर होता है? ज्वालामुखी केंद्र पर होगा, किनारे पर होगा, या फिर ये सभी हो जाते हैं। जो ज्वालामुखी आने पर ज्वालामुखी के अंदर पर भी सभी हो जाता है। D is the right answer, ठीक है। अब जिस बच्चे ने मेरी क्लासेस शुरू से लेकर अब तक ली हूँ सभी चीज़ें जानता होगा, एक एक ज्वालामुखी को जानता होगा, ज्वालामुखी कैसे होता है, ज्वालामुखी का भिन्न भिन्न रूप कौन कौन से होते हैं, जैसे जैसे एक मैग्मा के ऊपर निकलता है फिर उसको क्रस्ट बोला जाता है, मेंट बोला जाता है, फिर उसको लावा बोलने लगते हैं। ये सारी चीज़ें जिस बच्चे ने मेरी क्लासेस ली हैं प्रॉपर तरीके से वो सारी क्लासेस कर रहा होगा। आशा करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपके, ठीक है। मैं किसी को भी कोई दिक्कत नहीं देना चाहता, मेरा तो सीधा मुद्दा ये है कि बच्चे के समझ में आना चाहिए प्रॉपर तरीके से, ठीक है। अभी क्लास सेवन्थ चल रही है, बहुत से बच्चे जानेंगे कि अभी तो वो उसको कई जलधाराएं रहेगी उनका नाम नहीं बताया, या कई गर्म जलधाराएं रहेगी उनका नाम नहीं बताया। भाई क्लास सेवन्थ है, ठीक है। आपके सामने जो जो अभी मोस्ट इंपोर्टेंट है उन टॉपिक को लेकर मैं चल रहा हूँ। जो जो चैप्टर में दिया हुआ, जो अगर चैप्टर में नहीं दिया होता इनको भी नहीं कराता, क्यों? क्योंकि चैप्टर आगे चैप्टर में दे रखे होंगे ये सारी चीज़ें। तो आशा करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अभी क्लास सेवन्थ है, एट्थ नाइन टेन जब क्लियर हो जाएंगी तो आप एक अच्छी जगह पर और अच्छा महसूस कर रहे होंगे कि हाँ मेरी GK के अंतर्गत नॉलेज बहुत बेस्ट हो गई है, ठीक है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो। जय हिंद, जय भारत, नमस्ते, राम राम।